Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड, आज की इस video में हम देखेंगे कि umbrella machine में धागा कैसे डाला जाता है। ज़्यादातर बिगनर्स को इसमें बहुत प्रॉब्लम आती है। तो मेरे पास ये शिवम की umbrella machine है, ये मैंने लोकल मार्केट से ही परचेज की है। ये अबाउट 6400 अराउंड की है। इसके साथ ये इलेक्ट्रिकल पैडल और ये स्टैंड मिला है मुझे। सारा कुछ ये टोटल 6400 का ही मिला है। तो चलो इस video में देखते हैं कि धागा कैसे डाल सकते हैं हम इस मशीन में, क्योंकि ये मशीन दूसरी मशीन से थोड़ी सी डिफरेंट होती है। तो ये जो आप देख रहे हो, ये मैंने ये कपड़ा लगाया हुआ है, because जब मशीन तेज़ चलती है तो ये ढक ढक बजती है। तो इसे आप पेपर से, न्यूज़पेपर भी लगा सकते हैं गिल्ला करके इसमें। तो मैंने यहाँ पे कपड़ा ही लगाया हुआ है। तो जिसको नहीं पता वो ऐसे कर सकते हैं, आपकी प्रॉब्लम का हल हो जाएगा। तो सबसे पहले हम रील लेंगे, उसको स्टैंड में फिट कर देंगे। तो अभी जो ये सामने आपको दिख रहा है ऊपर वाले होल है यो, उसमें से थ्रेड को निकालेंगे। ये निकाल लिया है। अब इसमें एक डिफ़िकल्ट काम होता है, जो ये वाला पोर्शन है उसमें से धागे को निकालना। तो हम रील को ऐसे पकड़ लेंगे, तो एक हाथ से धागे को घुमाएंगे। यहाँ पे एक पत्ती होती है, उसमें के बीच में से निकालना होता है। उसके लिए हम इस पत्ती के पीछे को धागा लेके जाएंगे, तो जो नीचे वाली पत्ती है उसमें खुद ही धागा डल जाएगा। तो इतना टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, जब ऊपर से डालोगे आप उसमें खुद ही धागा डल जाएगा। तो इसके बाद हम इसमें से धागा निकालेंगे, जो सभी मशीनों में सेम होता है। इसके बाद सब कुछ सेम होता है जो और मशीन में होता है, सिर्फ वो जो ये राउंड वाला पोर्शन था उसी वो उसमें धागा डालना थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है। तो अब इसमें निकालेंगे, ना निकालो तो भी चलेगा। इसमें से निकालेंगे। अब नीडल में सुई डालेंगे, सॉरी नीडल में थ्रेड डालेंगे। थ्रेड डाल लिया है, अब इसको पीछे को कर देंगे।
इसके बाद हम बॉबिन में धागा डालेंगे। बॉबिन में ये धागा पहले से ही डला हुआ है, मैं यही ले रही हूँ। तो इसका जो धागा उसको मैं पहले अच्छी तरह से समेट लेती हूँ। उसको अच्छी तरह से समेट लिया धागे को। तो जितना धागा थोड़ा सा चाहिए उसको निकालेंगे और हमें क्लॉक वाइज ही बॉबिन को डालना है। इसमें ये जो bobbin case है उसमें हमें क्लॉक वाइज ही डालना है, जैसे क्लॉक चलता है उसी धागा डालना है और इसमें से निकाल लेना है। ये निकाल लिया हमने होल में से। अब नीचे से डालेंगे। ये जो दिख रहा है ऊपर को उठने वाला हिस्सा है यो, उसको उठा लेना है, वो अपनी तरफ रखना है। दूसरी मशीन में ऊपर की साइड होता है, इसमें हमें अपनी साइड रखना है और इसमें डालना है। जब इसमें आप डालोगे तो एक टक सी आवाज़ आएगी। तो ये बिल्कुल सेट हो चुकी है। मैं आपको दोबारा दिखा देती हूँ करके। आपको ऐसे पकड़ना है और ये देखिए उसमें डालना है। धागा पीछे कर लेती हूँ, ये और ये टक की आवाज़ आई। तो ऐसे ये बोबिन भी डल जाती है। इसके बाद धागा कैसे खींचना है, एक हाथ से मैं व्हील को घुमाऊंगी, थोड़ा सा घुमा के थ्रेड को खींचना है और ये आपका जो नीचे वाला थ्रेड है वो बाहर निकल आया है। देखिए अब इसको आपको पीछे को कर देना है। और मेन एक चीज़ है कि जब आप काम करके हटते हो तो इसको सिंपल नहीं छोड़ना होता। इसका जो ये पैर है, जिस पैडल बोलते हैं आप, पता नहीं क्या बोलते होंगे, जिस ये जो है इसके नीचे आपको एक कपड़ा रख देना है। ये रखने से आपका ये कभी भी सीधा नहीं होगा। ऐसे आपको कपड़ा रख देना है। और मशीन को हमेशा ढक कर ही रखना है, डस्ट से बचाई रखना है। जितना बचाओगे उतनी ही लंबी उसकी उम्र होगी। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching. Take care, have a nice day, bye bye.